वह चिड़िया जंगलों में फूल बेचा करती थी। वह गरीब तो थी, परंतु वह अपने बेटे की हर खुशी पूरी करती। चाहे कोई भी त्योहार होता, वह अपने बेटे को किसी भी चीज की कोई कमी महसूस नहीं होने देती। वह हर रोज कुछ सिक्के अपनी कमाई में से गुल्लक में डाल देती। केवल यही उसकी जमा पूंजी होती, जिससे वह अपने बेटे की छोटी छोटी खुशियां पूरी करती थी।
मम्मा, कल हम अपने मिट्टी का गुल्लक तोड़कर उसमें से सारे सिक्के निकालेंगे और फिर मैं भी दिवाली मनाने के लिए बाजार से चीजें लाऊंगा। मम्मा मम्मा, मैं पटाखों के साथ साथ कुछ दिए भी लाऊंगा और अपने पूरे घर को रोशन करूंगा और कंडील भी हवा में छोड़ूंगा।
वह छोटा बच्चा अपनी मम्मी से ढेर सारी चीजें मांग रहा था।
मैं अपने बेटे को सब लेकर दूंगी। हमारे गुल्लक में तो इतने पैसे जमा हो ही गए होंगे जिससे कि मेरा बेटा दिवाली अच्छे से मना सके। मम्मा, मैं नदी से पानी पी आऊं और अपने दोस्तों को भी बता आऊं।
अपने बेटे को इतना खुश देखकर मम्मा चिड़िया भी बहुत खुश थी।
हाँ हाँ बेटा, जाओ नदी से पानी पी आओ।
फिर कुक्कू अपनी माँ से विदा लेकर नदी की दिशा में चला जाता है।
कुकू, दिवाली पर आप तो घर में ही रहना, क्योंकि तुम्हारी मम्मा तो बहुत गरीब है। चाहे तुम्हारी माँ जितने भी फूल बेच ले, पर तुम्हें दिवाली पर चीजें नहीं दिला सकती। नहीं नहीं, मेरी माँ ने मेरे लिए एक मिट्टी का गुल्लक रखा हुआ है और उसमें मम्मा मेरे लिए हर रोज सिक्के डालती है। कल तोड़ेंगे हम मेरा गुल्लक।
यह सुनकर जग्गू खुश होने के बजाय परेशान हो जाता है।
मेरी अपनी मम्मा से शर्त लगी थी कि तुम दिवाली नहीं मना सकते, परंतु तुम तो बड़े तेज निकले। मैं अभी जाकर अपनी मम्मा को बताता हूँ।
फिर जग्गू वहां से चला जाता है।
मम्मा मम्मा, आप तो कहती थी कि कुकू दिवाली वाले दिन घर में ही रहेगा, परंतु इस बार वो भी दिवाली मनाएगा।
वो दिवाली मनाएगा नहीं, बल्कि मेरे बेटे जग्गू को पटाखे फोड़ते देखेगा।
मम्मा नहीं, ऐसा नहीं है। मम्मा मम्मा, उसकी माँ ने कुकू के गुल्लक में दिवाली मनाने के लिए सिक्के जमा करके रखे हैं।
जग्गू, ये तुम क्या कह रहे हो? वो गरीब चिड़िया हमारा मुकाबला करेगी, ये तो मैं नहीं देख सकती।
कालू कौवा भी पटाखे लेकर घर आ जाता है। ये रहे मेरे जग्गू के ढेर सारे दिए, और मैं कुछ कंडील, फुलझड़िया और कुछ पटाखे भी लाया हूँ अपने जग्गू के लिए, जो पूरे जंगल में सिर्फ मेरे जग्गू के पास ही होंगे।
कालू जी, सारा ही काम उल्टा हो गया। वो गरीब चिड़िया इस बार हमारा मुकाबला करेगी। उसने कुकू के गुल्लक में सिक्के जमा करके रखे हैं दिवाली मनाने के लिए।
पापा जैसे भी हो, मैं नहीं चाहता कि कुकू हमारी तरह दिवाली मनाए। मुझे बहुत मजा आता है जब कुकू रोता है और फिर रोने के बाद अपनी मम्मा को तंग करता है।
जग्गू मेरे बेटे, तेरा पापा अभी जिंदा है, तेरा पापा तेरे लिए जरूर कुछ करेगा। आज तुम्हारे पापा कुकू का वह गुल्लक ही चुरा लेगा। फिर मैं देखता हूँ कि कैसे वो गरीब पक्षी दिवाली मनाते हैं।
मेरे सुंदर पापा, पापा आप ऐसा ही करना, फिर तो बहुत मजा आएगा।
मम्मा, जब मैं जग्गू को बताया कि इस बार मैं भी दिवाली मनाऊंगा तो वो हैरान हो गया।
वो पूछ रहा होगा कि आपकी मम्मा के पास पैसे कहाँ से आए।
मम्मा, मैंने उसे बताया था कि मेरी मम्मा ने मेरे लिए मिट्टी के गुल्लक में पैसे जमा करते हैं। मम्मा, अब तोड़े मेरा गुल्लक।
नहीं बेटा, कल तोड़ेंगे। आप चिंता ना करें, मैंने इतने पैसे उस गुल्लक में जमा कर लिए हैं कि तुम अच्छे से दिवाली मना सको।
फिर कुक्कू और उसकी मम्मा बातें करते करते सो जाते हैं।
गोरी, छोटी चिड़िया सो गई होगी, मैं जाता हूँ और कुकू का गुल्लक चिड़िया के घर से चुरा लाता हूँ। अगर कुछ और घर में हुआ तो वो भी चुरा लाना। और क्या होगा, फूल होंगे जो वह बेचती है।
फिर कालू कौवा अपने घर से निकलता है। वह खिड़की में से देखता है कुक्कू और उसकी मम्मा सोए हुए थे। वह चुपके से चिड़िया के घर में घुस जाता है। जल्द ही उसे एक कोने में कुक्कू का गुल्लक मिल जाता है। कालू कौवा कुक्कू का गुल्लक उठाता है और भाग जाता है। सुबह हो जाती है और जब कुक्कू की माँ सुबह उठती है तो सबसे पहले वह कुक्कू की गुल्लक ही देखती है।
हाय, मैं मर गई, ये कुक्कू की खुशियाँ ये कौन चोर चुरा ले गया?
तभी कुक्कू भी उठ जाता है।
मम्मा, क्या हुआ, आप इतनी घबराई हुई क्यों हैं?
बेटा, आपका गुल्लक नहीं है, कोई चोर चुरा ले गया है।
यह सुनकर कुक्कू रोने लग जाता है।
मैं अब दिवाली कैसे मनाऊंगा? अब मैं कैसे पटाखे और फुलझड़ियाँ खरीदूंगा? मुझे तो इस बार पूरे घर में रोशनियाँ भी करनी थी।
चुप कर जा बेटे, मैंने बहुत मेहनत से सिक्का सिक्का जमा किया था। जिसने हमें दुख दिया है सुखी वो भी नहीं रहेगा।
दूसरी तरफ कालू कौवा, गोरी कौवी और उनका बेटा जग्गू गुल्लक तोड़कर सारे सिक्के निकाल लेते हैं और गुल्लक को नदी में गिरा देते हैं।
मेरे पापा के होते हुए चला था कुक्कू मेरा मुकाबला करने।
फिर सब हंसने लगते हैं। इधर टूनी और कुक्कू बात कर रहे होते हैं।
चुप कर जा बेटे, मैं जा रही हूँ काम पर।
मैं कुछ न कुछ जरूर कर लूंगी, अभी दिवाली में दो दिन बाकी हैं।
परंतु कुकू तो छोटा था, वह तो रोए ही जा रहा था।
जग्गू ने सच ही कहा था कि मुझे दिवाली वाले दिन घर में ही रहना पड़ेगा, मैं बाहर नहीं जाऊंगा मम्मा, आप जाएं।
फिर चिड़िया अपने फूल लेकर जंगल के बाजार चली जाती है।
फूल ले लो फूल, ताजे ताजे फूल, फूल ले लो ताजे ताजे फूल।
सब पक्षी तो दिवाली मनाने की तैयारियों में लगे हुए थे। आज तो चिड़िया का कोई भी फूल नहीं बिकता। वह निराश होकर एक जगह बैठ जाती है और रोने लग जाती है।
कोई इतना भी गरीब ना हो कि वह अपने बच्चों की खुशियां ही पूरी ना कर सके। उस जालिम ने मेरे कुक्कू का गुल्लक नहीं चुराया, बल्कि हमारी सारी खुशियां ही चुरा ली।
इधर कुकू घर में बैठा हुआ था, तभी दरवाजे में दस्तक होती है।
मेरी मम्मा तो फूल बेचने गई हुई हैं, आप कौन हैं अंकल?
बेटा, मेरा नाम कुमकुम है, मैं सागर वाले जंगल से आया हूँ। मैंने कुछ उधार लिया हुआ था आपके पिताजी से, मैं वो वापस करने आया हूँ। ये थैली आप रख लें और जब आपकी मम्मा आए तो उसे बता देना कि कुमकुम अंकल आए थे और ये थैली देकर गए।
ऐसा कहते हुए वह पक्षी चला जाता है। शाम हो गई थी। चिड़िया ना चाहते हुए भी अपने घर को वापस उड़ती है। वह अपने बेटे का सामना करने से डर रही थी।
मम्मा, कुमकुम अंकल कौन है? वो आए थे और ये थैली देकर गए हैं। वह कह रहे थे कि उन्होंने पिताजी से कुछ उधार लिया था। कुमकुम अंकल? बेटा, कुमकुम अंकल तो आपके पिताजी के बचपन के दोस्त थे, पर इस थैली में क्या है?
फिर चिड़िया वह थैली खोलती है, उसमें तो ढेर सारे रुपये थे। इतने सारे पैसे देखकर चिड़िया के तो होश ही उड़ जाते हैं।
इतने सारे पैसे?
फिर दिवाली का दिन भी आ जाता है और फिर चिड़िया अपने बेटे के लिए पूरे घर को रोशन करने के लिए दिए लेती है, कंडील लेती है, पटाखे और रंग बिरंगी लाइटें लेती है। कुकू बहुत खुश था, वह अपने घर को रोशन करता है, पूरे जंगल में सबसे ज्यादा रोशन और आतिशबाजी करता है।
गौरी, ये चिड़िया का घर कैसे रोशन हो गया? इतने दिए उसने कहाँ से ले लिए? और आतिशबाजी भी हो रही है चिड़िया के घर से। पापा, कुकू जीत गया और मैं हार गया। सच ही कहते हैं कालू, किसी की रोशनियां चुराने से कोई गरीब नहीं हो जाता, बल्कि सच्चाई और अच्छाई की रोशनी कोई छीन नहीं सकता।
प्यारे दोस्तों, आप सबको दिवाली की शुभकामनाएं और ऐसे खुशियों के त्योहार पर गरीबों का भी ख्याल रखें। आप सबका धन्यवाद।